Bhajanpura में गला जकड़ सब्जी वाले को लूटा। नॉर्थ ईस्ट Delhi के भजनपुरा में एक इलाके से लूटपाट का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। सब्जी वाले को दो आरोपी लूटपाट करते हुए नजर आ रहे हैं। इस तरह की लूटपाट का मामला बढ़ता ही जा रहा है। आरोपी गरीब से गरीब लोगों को भी नहीं छोड़ते, चाहे वो सब्जी वाला ही क्यों ना हो। आपको बता दें कि सब्जी वाला दिन भर की कमाई के बाद अपने पैसे को लेकर घर लौट रहा था और उस वक्त ही बदमाशों ने उसे लूट लिया। भजनपुरा इलाके की इस घटना का सीसीटीवी वीडियो भी सामने आया है, जिसमें एक सब्जी वाला इलाके में अपनी सब्जी का ठेला लेकर जाता हुआ नजर आ रहा है। तभी दो युवक उसके पास आते हैं और फिर आसपास इधर-उधर देखते हैं और उसके बाद उन दो युवकों में से एक युवक सब्जी वाले का गला दोनों हाथों से जकड़ लेता है। इसके बाद दूसरा शख्स सब्जी वाले से पैसा छीनने की कोशिश करने लगता है। गला मजबूती से जकड़े होने के कारण सब्जी वाला कुछ नहीं कर पाता और दोनों आरोपी मिलकर सब्जी वाले की दिन भर की कमाई लूट कर ले जाते हैं और वहां से फरार हो जाते हैं। वहीं इस मामले को लेकर पुलिस का कहना है कि ये घटना 21 जुलाई की है। वहीं पीड़ित के तरफ से अभी तक किसी भी तरह का शिकायत दर्ज नहीं कराया गया है, अर्थात घटना को लेकर किसी ने भी एफआईआर दर्ज नहीं कराई है। हालांकि सोशल मीडिया पर यह वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, जिसे देख कई लोग कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। वीडियो पुलिस प्रशासन के पास भी पहुंचता है और लोगों की कार्रवाई की मांग को लेकर पुलिस एक्शन में आई है। पुलिस ने छानबीन भी शुरू कर दी है और जल्द से जल्द आरोपी को अपने गिरफ्त में लेने को भी कहा है। इस घटना से कई सवाल खड़े होते हैं, जिसमें राजधानी Delhi में आम आदमी किस हद तक सुरक्षित है, इसका अंदाजा इस घटना से लगाया जा सकता है। जब बदमाशों ने गरीब सब्जी वालों को नहीं छोड़ा, वहीं वीडियो पहुंचने और लोगों के विरोध करने के बाद अब पुलिस प्रशासन एक्शन में आई है। हालांकि अभी तक इस मामले में किसी भी आरोपी की गिरफ्तारी भी नहीं की गई है।